Hello everyone, welcome to my youtube channel. So friends, आज मैं आप लोगों के बीच फिर से एक न्यू वीडियो लेकर के आई हूँ जो कि है बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा reception makeup look. So friends, आजकल आप लोग देख सकते हैं कि शादी के सीजन चल रहे हैं, तो कोई भी दुल्हन इस makeup को क्रिएट कर सकती है अपने रिसेप्शन में या हल्दी फंक्शंस makeup लुक में, वेडिंग पार्टी वगैरह में कोई भी इसे क्रिएट कर सकता है। चलो स्टार्ट करते हैं। सो friends, सबसे पहले आपको अपने फेस को क्लीन करना है। तो क्लीन करने के बाद ही आप यहाँ पर टोनर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का रोज़ टोनर, जो कि मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई सा भी टोनर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ही मैं अप्लाई करूँगी टोनर। टोनर के बाद मैं यहाँ पे यूज करूँगी सीरम। तो हमारी स्किन के लिए सीरम बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो आप makeup करने से पहले टोनर और सीरम को अप्लाई ज़रूर कीजिएगा ताकि आपका जो makeup है ना वो लॉन्ग लास्टिंग रहे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का विटामिन ई सीरम। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई सा भी सीरम अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पर। सो Friends, टोनर और सीरम अप्लाई करने के बाद आप यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लेंगे। ये वाला मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, आप भी इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पर। सो Friends, अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ प्राइमर, जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है makeup करने से पहले। तो यहाँ पे मैंने अपने स्किन पर टोनर, सीरम और मॉइस्चराइज़र यूज कर लिया था। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ प्राइमर को अपने स्किन पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि फाउंडेशन और स्किन के बीच में हमको प्राइमर लगाना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो कि हमारे makeup को लॉन्ग लास्टिंग रखता है। सो Friends, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आपको ऑल प्रोडक्ट्स के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं ऑनलाइन, या तो आप मार्केट से भी परचेज़ कर सकते हैं। अपने फेवरेट प्राइमर आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं, बट अपने स्किन के अकॉर्डिंग आप लोग वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कलर करेक्टर यूज़ करूँगी। आप कोई सा भी कलर करेक्टर यूज़ कर सकते हैं अपने पिंपल्स को हाइड करने के लिए। इसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। इसके बाद आप अपने पिंपल्स को अच्छे से हाइड करने के लिए यहाँ पे लेंगे कंसीलर। आप कोई सा भी कंसीलर ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर। तो इसको अप्लाई करूँगी मैं अपने पिंपल्स के ऊपर हाइड करने के लिए। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का आईब्रो पैलेट, जिसका शेड है जीरो वन। तो इसको अपने आईब्रो को सेट कर लूँगी। सबसे पहले मैं इसको ब्रशेस की हेल्प से अपने यहाँ पे वैक्स को अप्लाई कर लूँगी अपने आईब्रो पे। इसके बाद मैं इसको अपने आईब्रो को फिल कर लूँगी। इसके बाद मैं आईब्रो को अच्छे से सेट करने के लिए मैं यहाँ पे कंसीलर को अप्लाई करूँगी अपने आईब्रो के नीचे। आप लोग देख सकते हैं कि मैं कैसे यूज कर रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर को अपने आईज़ पर भी अप्लाई कर लूँगी और इसके बाद मैं इसको अच्छे से ब्लेंड भी कर दूँगी। आई शेडो यूज करने से पहले आप कंसीलर ज़रूर अप्लाई कीजिएगा।
इसके बाद मैं यहाँ पे आई शेडो यूज़ करूँगी। तो आई शेडो के लिए आप कोई सा भी पैलेट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले शेड लूँगी, वो है orange shade. Light orange shade को मैं अपने आइज़ पर अप्लाई कर लूँगी। इसको आप अपनी कट क्रीज पर अप्लाई कीजिएगा। आप लोग देख सकते हैं कि मैं कैसे यूज़ कर रही हूँ। तो आपको भी अपनी कट क्रीज को बनाना है, उसके बाद इसको अच्छे से ही ब्लेंड करना है। इसके बाद मैं यहाँ पे लाइट रेड शेड लूँगी, इसको भी मैं आप कट, अपनी कट क्रीज पर अप्लाई करूँगी, फिर इसको भी ऐसे ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ पे दूसरा आई शेडो पैलेट लिया है, इसमें मैं डार्क महरूम शेड लूँगी और इसको अपने आईज़ पर अप्लाई करूँगी। सेम वैसे ही कट क्रीज करना है, इसके बाद इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। इसके बाद ना आपको अपने आईज़ के नीचे कट क्रीज बनाना है, वो भी कंसीलर से। तो मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर लूँगी और अपने आईज़ के नीचे कट क्रीज करूँगी। आप लोग देख सकते हैं, आपको सेम ऐसे ही कट क्रीज करना है और अच्छी ब्रशेस की हेल्प से। यहाँ पे मैंने फ्लैट ब्रश लिया है, इसकी हेल्प से मैं अपने कट क्रीज कर रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे लाइट ब्लू शेड लूँगी और अपने आईज़ पर अप्लाई कर लूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि मैं कैसे अप्लाई कर रही हूँ। फिर मैं यहाँ पे दूसरा आई शेडो पैलेट लूँगी, इसमें से ब्लैक शेड लूँगी, डार्क ब्लैक शेड नहीं है ये। इसको अप्लाई करूँगी मैं अपने आईज़ पर। फिर इसके बाद मैं इसे ब्लेंड करूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि ब्लू और ब्लैक के बीच में एक लाइन है, तो आपको इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। ये हो गया ब्लेंड ब्लेंड ब्लेंड। फिर मैंने इसमें से वाइट हाइलाइटर शेड लिया और इसको अपने आईज़ पर अप्लाई कर लिया। आप लोग देख सकते हैं, आप यहाँ पे ग्लिटर भी यूज कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे सिंपल से फिंगर की हेल्प से इसको यूज़ करूँगी। आप ब्रशेस की हेल्प से कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं इसका शेड कितना प्यारा लग रहा है। इसके बाद मैं यहाँ पे मैरून शेड लूँगी और इसको अपने आइज़ पे अप्लाई कर लूँगी ब्रशेस की हेल्प से। आप लोग देख सकते हैं जहाँ पे मैंने कट क्रीज किया था, कट क्रीज के ऊपर आपको इसको अप्लाई करना है अपने आइज़ पर। इसके बाद आप ग्लिटर यूज करेंगे। मैं यहाँ पे वाइट ग्लिटर यूज कर रही हूँ, अपने फिंगर की हेल्प से इसको अप्लाई करूँगी। आप यहाँ पे ग्लू की हेल्प से कर सकते हैं, बट ये जो आई शेडो पैलेट है ना, सच में बहुत अच्छा है, ईजिली अप्लाई हो जाता है हमारे आइज़ पर ग्लिटर। इसके बाद जो एक्स्ट्रा आई शेडो हमारी आईज़ के नीचे गिर गया था, इसको मैंने क्लीन कर लिया है ब्रशेस की हेल्प से। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ फिटमी का फाउंडेशन। आप कोई सा भी फाउंडेशन ले सकते हैं, मेरा ये वाला ऑल टाइम फेवरेट है। तो मैं अपनी शेड के अकॉर्डिंग ये फाउंडेशन को अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। अप्लाई करने के लिए मैं यहाँ ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ, आप ब्रशेस का यूज़ कर सकते हैं। ब्लेंडर आप प्लीज़ भिगो करके यूज़ कीजिएगा। पहले आप ब्लेंडर को 15 मिनट्स के लिए भिगो दीजिए, इसको निचोड़ करके अच्छे से थोड़ा सा सुखा लीजिए। इसके बाद अगर आप इसको अप्लाई करेंगे ना, इसको फाउंडेशन को ब्लेंड करेंगे ना, तो ये ईजिली बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। फाउंडेशन सेट करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ लैक्मे का कॉम्पैक्ट पाउडर। आप कोई सा भी कॉम्पैक्ट पाउडर ले सकते हैं, इसको अच्छे से सेट कर दीजिएगा। इसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करूँगी अपने आईज़ के नीचे। आप लोग देख सकते हैं, आपको भी ऐसे ही अप्लाई करना है अपने आईज़ के नीचे और फिर इसको ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर देना है। इसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई बी का कॉन्टोर लूँगी और इसको अप्लाई करूँगी अपने फेस पर और नोज़ पर। फिर मैं इसको ब्रशेस की हेल्प से अच्छे से अपने नोज़ और फेस पे जो अप्लाई किया हुआ कॉन्टोर को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी।
इसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई बी का ब्लश ले रही हूँ, जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। इसको मैं ब्रशेस के हेल्प से ब्लश को अप्लाई करूँगी अपने फेस पर। फिर मैं यहाँ पे दूसरा आई शेडो पैलेट ले रही हूँ और इसमें से ब्लू शेड लूँगी। ब्लू शेड को मैं अपने आईज़ के नीचे अप्लाई करूँगी। आप लोग देख सकते हैं, आपको भी ऐसे ही अप्लाई करना है। इसके बाद कॉन्टोर के नीचे आपको अप्लाई करना है कॉम्पैक्ट पाउडर। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ लैक्मे का कॉम्पैक्ट पाउडर, इसको सेट कर दूँगी मैं अच्छे से। इसके बाद मैं यहाँ पे हाइलाइटर ले रही हूँ, ये है लिक्विड हाइलाइटर। तो इसको अप्लाई करूँगी मैं अपने नोज़ पर और फेस पर। तो आप पैलेट भी ले सकते हैं, तो मुझे लिक्विड हाइलाइटर ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं इसको अप्लाई करूँगी अपने फेस पर। फिर मैं इसे ब्रशेस की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ लाइनर। तो आप यहाँ पे सबसे पहले लाइनर को अप्लाई कीजिएगा। लाइनर अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ मस्कारा। मस्कारा को अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एन वाई बी का, ये है लिक्विड लिपस्टिक। तो आप कोई से भी लिपस्टिक यूज कर सकते हैं, मुझे ये वाली पसंद है, ये लॉन्ग लास्टिंग भी रहती है। तो इसको अप्लाई कर लूँगी। अप्लाई करने के लिए मैंने यहाँ पे लिप पैलेट मेरे पास था, बट मेरे पास यहाँ पे लिप लाइनर नहीं है, तो मैं इसी से ही लिप लाइनर अप्लाई करूँगी। तो यहाँ पे मैं लिप लाइनर का ब्रश लूँगी और अपने लिप्स पर अच्छे से इसको अप्लाई करूँगी। फिर आप लोग देख सकते हैं कितनी ईजिली ये मेरे लिप्स पर लग चुका है। फिर मैं यहाँ पे लिक्विड लिपस्टिक को अप्लाई कर लूँगी। फिर भी आप लोग देख सकते हैं कितने ईजिली ये लग चुका है। सो Friends, फाइनली मेरा makeup कंप्लीट हो चुका है। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज का makeup कैसा लगा। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
इकबाल सईद, फर्जंद परवेज़ सईद, आपका निकाह सहमत खान।
उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना, दहलीज ऊंची है ये पार करा दे।
आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। आपको निकाह कबूल है?
कबूल है। बाबा मैं तेरी मलका, टुकड़ा हूँ तेरे दिल का, एक बार फिर से दहलीज पार करा दे। मुड़ के ना देखो दिलबरो, दिलबरो, मुड़ के ना देखो दिलबरो, मुड़ के ना देखो दिलबरो, दिलबरो, मुड़ के ना देखो दिलबरो।